नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। यूनाइटेड किंगडम के चुनाव के नतीजे आ गए हैं। कंज़र्वेटिव पार्टी को तीन सीटें मिली हैं और लेबर पार्टी की करारी हार हुई है। तकरीबन उन्हें 203 सीटें मिली हैं। इसी सर सारी चीजों पर चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ है अंतर्राष्ट्रीय मामलों के जानकार प्रबीर पुरकायस्थ। तो ये देखा जा रहा था कि कंजर्वेटिव पॉलिटिक्स बहुत टूट चुकी है और उसके बाद से नतीजे भी उन्हीं के साथ आते हैं, तो इस पर आपकी क्या राय है?
देखिए, सवाल जो है कंज़र्वेटिव पार्टी लेके नहीं है, ये एक्चुअली ब्रेक्सिट लेके है। इस चुनाव, खास तौर से आज इस जो आप जिसके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं, यह चुनाव ब्रेक्सिट से जोड़ के देखना चाहिए। ये चुनाव ब्रेक्सिट पे था, ये चुनाव लेबर और कंज़र्वेटिव पार्टी के बीच में नहीं था। ये टूट की आप बात कर रहे हैं, ये टूट इसलिए हुआ था कंज़र्वेटिव पार्टी के अंदर क्योंकि उस पर भारी डिवीजन था इस बात को लेके ब्रेक्सिट होना है, ब्रेक्सिट का समर्थन कर रहा है या उसका विरोध करना है। और कंज़र्वेटिव पार्टी का ये जो तीन साल से ये झगड़ा जो चल रहा था कंज़र्वेटिव पार्टी के अंदर, तो वो रिजॉल्व हुआ है Boris Johnson ब्रेक्सिट के खिलाफ न बोल के उसकी पूरी तरह से उसके साथ थे। तो पहली बार कंज़र्वेटिव पार्टी ने कहा कि हम ब्रेक्सिट चाहते हैं, हमारा प्राइम मिनिस्टर Boris Johnson होगा वो ब्रेक्सिट पे ले जाएगा आपको, और हम जो है इस ब्रेक्सिट का पूरे पक्ष में है। जिन्होंने विरोध कर दिया उनको एक्चुअली बाहर निकाल दिया गया, उनके खिलाफ डिसिप्लिनरी एक्शन नहीं लिया गया। तो कंज़र्वेटिव पार्टी जो पहले ब्रेक्सिट का विरोध करता था, इस पिछले तीन चार साल के झगड़े में जाके ब्रेक्सिट की पूरी तरह से पक्ष में इस वक्त है Boris Johnson के नेतृत्व में। इसीलिए ब्रेक्सिट के अगर 2016 की वोट देखें, रेफरेंडम जो है उस पर आप देखेंगे जिस तरह से वोटिंग हुई है वो एक्चुअली और स्ट्रांग होता है। देखेंगे आप वहाँ पर अगर देखें तो Scotland के खिलाफ Scotland का विरोध था कि ब्रेक्सिट वो नहीं चाहते।
हम्म हम्म
दूसरे जगहों पे ब्रेक्सिट का एक समर्थन दिखता था, कुछ जगहों को छोड़ के वो जो ध्रुवीकरण है वो और साफ हुआ इस बार कि England के जो इलाके हैं, यूनाइटेड किंगडम में जो आपने कहा, England आता है, Scotland आता है, आयरलैंड आता है, वेल्स भी आता है, हालांकि छोटा छोटे संख्यों में वहाँ के लोग हैं।
हम्म।
तो ये तीन इलाके में, England में, Scotland में, आयरलैंड, Northern Ireland में, तीनों अलग अलग राय वहाँ पर जाहिर हुई है। तो Scotland ब्रेक्सिट का विरोध कर रहा था, वो ब्रेक्सिट नहीं चाहते, वो चाहते European Union के अंदर रहे। करीब करीब स्कॉटिश नेशनल पार्टी जो है पूरी तरफ से नॉर्दर्न यूनाइटेड किंगडम यानी कि Scotland को स्वीप किया है। अगर हम देखें England की जो मुख्य इलाका है, अगर आप देखें England का जो इलाका है, उसमें ज़्यादातर जगहों पे जो ख़ास तौर से जो शहरी इलाका नहीं है, वहाँ पर कंज़र्वेटिव पार्टी जीती है।
हम्म हम्म।
अब पुराने इंडस्ट्रियल बेल्ट जो थे, पुराने इंडस्ट्रियल टाउन जो थे, जहाँ पर काफ़ी बेरोज़गारी है, फैक्ट्रियाँ बंद हुई है, उन उनका समझ है कि European Union की वजह से, इमिग्रेशन की वजह से उनकी नौकरियाँ गई है, उन वो भी ब्रेक्सिट का समर्थन करते थे।
हम्म
वो लेबर इलाके थे, सौ साल पचास साल वो लेबर को वोट दिए हैं, क्योंकि इंडस्ट्रियल टाउन से वर्किंग क्लास था। क्योंकि वो फैक्ट्रियाँ बंद हो गई है, जो पुराने लेबर वोट है उसको वो भी इस बार ब्रेक्सिट के पक्ष में वोट दिए हैं। वो एक्चुअली कंज़र्वेटिव पार्टी को वोट नहीं दिए जितना इस वक्त ब्रेक्सिट के लिए वोट दिए हैं। तो इसको ब्रेक्सिट इलेक्शन मानना चाहिए। और यहीं पर jeremy corbyn जिन्होंने नेतृत्व किया लेबर पार्टी का, उनका दिक्कत ये था कि लेबर पार्टी में जिस तरह से क्लैरिटी ये विभाजन था, जैसा कंजर्वेटिव में था, लेबर पार्टी में भी था, वहाँ पर इस चुनाव में वो क्लैरिटी नहीं आई, क्योंकि एक बहुत बड़ा सेक्शन लेबर पार्टी का जो पुराने ब्लेयराइट सेक्शन है वो एक्चुअली ब्रेक्सिट नहीं चाहते, और जो यंग सेक्शन लेबर में आए हैं, जो पढ़े लिखे हैं, वो भी ब्रेक्सिट नहीं चाहते थे।
हम्म हम्म।
तो इसीलिए jeremy corbyn के लिए जो खुद कई बार European Union को विरोध कर चुके हैं, वो उस इस तरह से क्लियर एक स्लोगन लेके नहीं जा पाए कि हम ब्रेक्सिट के पक्ष में हैं या ब्रेक्सिट के खिलाफ है। तो ब्रेक्सिट की जो वोट है इस बार, मैं मानता हूँ ये आम चुनाव नहीं था England में, यूनाइटेड किंगडम में जनरल इलेक्शन नहीं था, ये ब्रेक्सिट चुनाव था। तो इसीलिए ये नतीजा ब्रेक्सिट के पक्ष में आया है, ये साफ है।
लेबर पार्टी की देख कही जा रही है कि करारी हार हुई है, बहुत लंबे समय के बाद इतनी बड़ी हार, जबकि हम सुनते थे कि बहुत ही प्रगतिशील बातें उनकी तरफ से की जाती थी गरीबों को लेकर के लिए, और उनकी योजनाएँ भी इस तरीके से थी। तो लेकिन तब ये इतनी बड़ी करारी हार क्यों कैसे हो जाती है?
तो वही तो मैंने आपको बताया कि ब्रेक्सिट अगर मुख्य सवाल है तो वो लेबर पार्टी के जो और सवाल थे, जो और पोजीशंस थे, वो निकल के इसीलिए नहीं आई कि इस चुनाव में वो मुद्दे नहीं थे।
हम्म हम्म। हम्म
इस चुनाव में ध्रुवीकरण ब्रेक्सिट के ऊपर हुआ है, ये ब्रेक्सिट के चुनाव है, दूसरे सामाजिक इशू पे नहीं है।
हम्म
और ब्रेक्सिट के बाद अगर जो England की जनता, Scotland की नहीं, आयरलैंड की नहीं, England की जनता अगर समझती है कि बहुत भारी परिवर्तन पड़ने वाला है, ये नहीं होगा और उसका असर कंज़र्वेटिव पार्टी पे बैकफायर कर सकता है। पर इस वक्त क्योंकि ये ब्रेक्सिट चुनाव है और कोई मुद्दे इस पे कामयाब नहीं हुए, तो इसीलिए प्रगतिशील मुद्दे बहुत सारे जो मोबिलाइजेशंस थे वो पीछे इसीलिए रह गए कि Boris Johnson इसको एक्चुअली एक ब्रेक्सिट रेफरेंडम की तरफ से उसने उन्होंने इस इलेक्शन को पेश किया था।
हम्म हम्म।
अब पार्लियामेंट में पहले भी अगर रेफरेंडम घोषणा हो जाती थी और एक रेफरेंडम हो, ब्रेक्सिट फिर इस पर डिसीजन हो जाए, तो ब्रेक्सिट मेरे ख्याल से ज़्यादा बहुमत से जीतती। तो ये इलेक्शन एक नॉर्मल जनरल इलेक्शन नहीं, एक ब्रेक्सिट इलेक्शन है। मेरे ख्याल से लेबर पार्टी इसकी नज़रअंदाज किया, कुछ हद तक उनकी डिफरेंसेस इस पर रिजॉल्व नहीं हुए थे, इसलिए भी jeremy corbyn बहुत पहले मैंने जो कहा वो ब्रेक्सिट लेक्सिट के पक्ष में है, जो कहते हैं कि left exit from the European Union, इसके पक्ष में थे। यहाँ पर अब जो निकलने वाली है कि England में Scotland उनके साथ रहेगा नहीं, देखने वाली बात है, क्योंकि उन्होंने भी पहले रेफरेंडम्स कर चुके हैं दो बार स्कॉटिश इंडिपेंडेंस के पक्ष में, देखते क्या करते हैं।
हम्म।
पर इसके बाद तो साफ है क्योंकि वो ब्रेक्सिट नहीं चाहते थे तो स्कॉटिश जनता फिर इंडिपेंडेंस की मांग करेगी। ये सब सवाल ज़रूर आने वाला है। तो मत समझिए कि कंजर्वेटिव कंज़र्वेटिव पार्टी का जो क्राइसिस है इससे दूर होने वाला है। मेरे ख्याल से ब्रेक्सिट के नाम पे जो हाई कैपिटलिज्म पूंजीवाद की गहरा प्रभाव यूनाइटेड किंगडम में पड़ा पड़ा है, जिसकी वजह से उनकी काफ़ी इंडस्ट्रीज वगैरह बंद हुई है, कुछ लोग बहुत धनी हुए हैं, वो सोशल डिविजन्स ना आके उसको पूरा European Union की वजह से हुआ है।
हम्म
ये जो बाहरी लोगों के थोप दिया है, European Union माइग्रेंट्स इमिग्रेंट्स इसके लिए हुआ है।
हम्म
ये सेंटिमेंट बहुत दिन काम नहीं करेगा। मेरे ख्याल से छः महीना एक साल में आप देखेंगे विपरीत स्रोत शुरू होगा, तब jeremy corbyn या लेबर पार्टी जो सवालें उठा रही है फिर उसकी अहमियत निकल के आएगी।
जैसा कि आप कह रहे हैं कि ब्रेक्सिट ही मुख्य मुद्दा था, तो ब्रेक्सिट जब लेते हैं तो पूरा यूरोप जुड़ जाता है, तो आगे की England की राह पूरे यूरोप के साथ सामंजस्य करते हुए।
देखिए, वो तो साफ कह रहे हैं हमारे अमेरिकन अमेरिका के सामंजस्य करेंगे, यूरोप पे हम है ही नहीं। European Union अगर आप छोड़ देंगे तो आप यूरोप के साथ कैसे रहेंगे? तो वो सवाल तो सब एक एक करके आने वाला है कि आप European Union के अंदर एक पैर रखोगे, एक पैर बाहर बाहर रखोगे, आर्थिक रूप में European Union उसको मानने के लिए तैयार नहीं।
हम्म
ये तो आप कहिए कि आप ईयू के बाहर है, ये तो अब अंदर रहिए, उनका ही था।
हम्म
और हार्ड ब्रेक्सिट का मतलब European Union से निकल जाएंगे, तो European Union की कोई इसमें नरमी नहीं होगी कि आपको कुछ हम चीज़ें छूट दे देंगे।
हम्म
सवाल आयरलैंड को लेके है कि आयरलैंड, Northern Ireland जो है वो चाहते हैं, एक सेक्शन वहाँ चाहता है कि सदर्न, जिसको दक्षिण में जो है आयरिश रिपब्लिक, उसके साथ वो रहे, कम से कम ट्रेड उनके अंदर ठीक से रहे, बॉर्डर उस पर क्लोज ना हो। ये Northern Ireland के जो आपके वहाँ पर प्रोटेस्टेंट एक सेक्शन है जिसको यूनियनिस्ट पार्टी है, डेमोक्रेटिक यूनियनिस्ट पार्टी, वो कहते हैं ऐसा नहीं, हमारा संबंध सिर्फ England से होना चाहिए।
हम्म
स्कॉट्स कहते हैं England हमें दबा देगा तो हमें तो European Union के साथ जाना है। तो एक ध्रुवीकरण England, Scotland, आयरलैंड के अंदर भी इस तरह के, Northern Ireland के अंदर भी एक अलग किस्म का ध्रुवीकरण होने जा रहा है। तो जो हम कहते हैं ना, जब दूसरे मुल्क में होता है कहते हैं ये तो जातीय सवाल है, भाषा की सवाल है, ट्राइबल सवाल है, तो ये ट्राइबल सवाल अभी यूनाइटेड किंगडम भी आने वाला है।
हम्म।
तो इसीलिए हम इसको न समझे कि England या यूनाइटेड किंगडम का क्राइसिस इसके इससे ख़त्म हो गया, बल्कि एक क्राइसिस से लेके दूसरे क्राइसिस में फंसने वाले हैं। वक्त लगेगा क्योंकि European Union से ब्रेक एक दिन में नहीं होगा, इसको ब्रेक करने में एक दो तीन साल लगेंगे। और इस पे इस पे कोई शक नहीं है, यूना, यूनाइटेड किंगडम का इस वक्त अमेरिका के साथ पूरी तरह से मिल जाना, कम से कम फाइनेंशियल इकोनॉमिक तौर पे, ये तो पहले तो कहते थे कि पालतू कुत्ता है अमेरिका का, ये भाषण दिया जाता था पेट डॉग, तो पेट पूडल कहा जाता था उनको।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो यह चीज़ जो है और भी साफ सामने आएगी, ये तो साफ है इस वक्त।
ट्रंप और उनके दोनों के बाल सफ़ेद भी।
अब दोनों की बात सफ़ेद नहीं, दोनों की बात येलो है, ठीक है ना, तो वो अलग बात है, बाल से भी मिलते जुलते, चाल से भी मिलते जुलते हैं, वो अलग बात है।
आपसे अंतिम सवाल, आप तो विश्व राजनीति पे एक महत्वपूर्ण पकड़ रखते हैं, तो जो समाज में विघटनकारी ताकतें होती हैं, जो समाज को बांट कर चलती हैं, जो प्रगतिशील ताकतें होती हैं, ये हमेशा अब के दौर में हार क्यों जा रही हैं?
देखिए, ये आप जिस तरह से पेश कर रहे हैं, उतार चढ़ाव राजनीति कर होता है।
हम्म हम्म।
जब ये होता है कुछ जगहों पे पीछे चले जाते हैं, कुछ जगहों पे आगे चले जाते हैं, कुछ वक्त पे सब इकट्ठा चलते हैं, इस इसका कोई ऐसा अर्थ निकालने का हम कोशिश ना करें। इतिहास की अपनी उतार चढ़ाव रहता है। उसके साथ साथ कभी जब Pink Tide कहते थे लैटिन अमेरिका में, एक Pink Tide हुआ था, उसमें वामपंथी शक्तियां आगे निकली।
हम्म।
कुछ देर बाद कुछ अमेरिकी साम्राज्यवाद की फिर निगाह लैटिन अमेरिका में पड़ी। क्यों पहले नहीं पड़ रही थी? क्योंकि वो इराक वार में उलझे हुए थे।
हम्म
फिर पड़ी तो वहाँ पर प्रतिक्रियावादी शक्तियों की खर्चा करना, पैसा देना, अमेरिकन प्रेशर हर तरह से करना, तो ये अस्थिरता पैदा करने वाला वहाँ पर राजनीति अमेरिका का वहाँ पर चल रहा है और ये संघर्ष बरकरार रहेगा। तो इस पे इस वक्त सबसे बड़ी जो चीज़ है जो हमें देखना पड़ेगा कि दुनिया में अमेरिका के जो शक्ति पहले दुनिया पर जो बल था वो अब संकुचित होते जा रहा है।
हम्म हम्म।
इसलिए अलग-अलग सेंटर्स ऑफ पावर निकल रहे हैं।
यूनाइटेड किंगडम और अमेरिका के साथ जाते हैं। European Union अब एक वो एक ज़्यादा इंडिपेंडेंट भूमिका पालन करने की संभावना है। तो ये सब जो चीज़ें हो रहा है, मेरे ख्याल से सिर्फ लेफ्ट और राइट की तरह मत देखें, इस पे बहुत सारे और चेंजेस हो रहे हैं।
हम्म।
और अमेरिका के जो कहते हैं कि नाइन्टीज़ के बाद लग रहा था कि सिर्फ सोल हेजमन, सिर्फ दुनिया में एक ही सबसे बड़ा शक्तिशाली मुल्क होगा जो दुनिया पर उसका दबदबा रहेगा, उससे बदलना बदल रहा है। इस आप देख सकते हैं चीन और रशिया के एक मजबूत एक्सेस निकल रही है जो अमेरिका का मुखालफत कर रहा है। ईरान को बश बश में नहीं कर पा रहे हैं। लैटिन अमेरिका पे उस तरह से उनकी दबदबा नहीं है जो पहले ट्वेंटियथ सेंचुरी की पिछले लास्ट बीस तीस वर्ष वर्ष में थे।
हम्म।
तो ये सब काफ़ी जैसे मैंने कहा कॉम्प्लेक्स फॉरवर्ड मोशन है। इससे सिर्फ फुटबॉल की तरह कौन इसमें हारा कौन जीता एक गेम से लेकर न देखे, एक लंबे अरसे की खेल है, देखने की ज़रूरत है क्या हो रहा है। पर इस वक्त साफ है कि दुनिया में जो पहले पोस्ट वर्ल्ड वॉर की जो वेस्टर्न वर्ल्ड थी, नेटो जिसका आगाह कर रहा था और जो फाइनेंशियल स्ट्रक्चर था, ये सब बदल रहा है। और जो शिकस्त खा गया था जो सोवियत यूनियन के बाद, जिस तरह से पूरा ईस्टर्न यूरोप पे अमेरिका हावी हो रहा था, वहाँ भी बदलाव हो रहा है। तो देखना पड़ेगा कैसे बदलता है। सिर्फ लेफ्ट राइट की बात नहीं, बहुत सारे और चीज़ भी इस पे जुड़े हुए हैं।
शुक्रिया इस पर बहुत ही गंभीर तरीके से हमसे बातचीत करने के लिए। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।